हेलो फ्रेंड्स स्वागत आप सबका हमारी यूटीब चैनल दवेधिक गुरूज आज वेधिक गुरूज क्लास 9 के बच्चों के लिए NCRT एक्जेंपलर मैंदेमेटिक की बुक के एक्सराइज 1.3 के लास्ट वेधिक गुरूज अगर आपने अभी तक यूटीब से सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बैल अगर बटन जरूर दबाएं तो आई शुरू करते हैं एक्सराइज 1.3 का 13th question देखिए लिखा है रेशनलाइज दर डेनॉमिनेटर जैसे पहले की तरह रेशनलाइज करते हैं हम डेनॉमिनेटर को बाकी कोशिस में किया है वैसे ही करना है क्या डिफ्रेंस है इस बार हैंस evaluate by taking आपको root 2, root 3 और root 5 की values decimal की form में put करनी है और 3 decimal place तक इसका answer find out करना है तो देखिए first part है हमारे पास 4 upon root 3 लिखा है तो सबसे पहले हम इसको rationalize करेंगे 4 upon root 3 को rationalize करेंगे तो क्या आएगा देखिए 4 upon root 3 याने multiply by root 3 and divide by root 3 तो यह बन जाएगा 4 root 3 divided by root 3 multiply root 3 3 right तो 4 अब root 3 के place पे आपने root 3 की value put करनी है जो में statement में given है 1.732 और divide by 3 यहां लिख देंगे because root 3 जो है वो 1.732 होता है यह value याद भी रखनी है आपने और यह statement में given है तो पहले हम इसको क्या करेंगे 4 से multiply गर लेते है देखिए 4 2s are 8 4 3s are 12 4 7s are 28 plus 1 29 and 4 1s are 4 plus 2 6 6.928 divide by 3 अब हमने इसको 3 से cancel कर देना है तो क्या आएगा 3 2s are 6.33903 9s are 27 one remainder बच्चे का वो छोड़ देगी क्योंकि हमें जो आंसर के लिए करने के लिख आ गया है वो अप्टू 3 places of decibel करने के लिख आ गया है तो first part का जो आंसर आएगा that is 2.309 let's move on to the second part now second part में गिवन है 6 upon root 6 यहाँ पर भी आपको पहले rationalize कर दा है rationalize तो क्या आएगा देखिए 6 upon root 6 multiply by root 6 and divide by root 6 तो यह आएगा 6 root 6 divided by root 6 multiply root 6 6 तो यह देखिए 6 से 6 cancel होगे तो क्या बचा है root 6 अब हमें root 6 की value given नहीं है statement में हमें values given है root 2 और root 3 के तो इस root 6 को आप पहले root 2 multiply 3 की form represent करेंगे और फिर root 2 multiply root 3 अब इनकी values root 2 की value होते है 1.414 multiply root 3 की value होते है 1.732 यहां mention भी कर सकते हैं आप side में कि आपने यह values यूज की है root 2 की 1.414 और root 3 की 1.732 इन दोनों को आपने multiply करते हैं जो भी answer आएगा 3 places of decimal तक लेना आपने आपके लिए छोड़रें 3 places of decimal तक आपने इनको multiply करके answer represent कर लेगा है अब थर्ड बार्ट कर रहे हैं थर्ड इन question का लिखा है root 10 minus root 5 upon 2 तो denominator में देखे square root function नहीं है तो इसका मतलब denominator में इसका rationalization नहीं होगा 2 रहेगा जो root 10 है इसको हम split कर सकते हैं root 10 को आप लिख सकते है 2 multiply 5 minus root 5 as it is divided by 2 अगें root 2 multiply 5 को आप separate कर सकते हैं root 2 multiply root 5 लिखके minus root 5 divided by 2 अब इन दोनों terms में से आप चाहें तो root 5 common ले सकते हैं तो बचेगा root 2 minus 1 divided by 2 तो अब यह देखें root 5 और root 2 की यहां पर मैं value put कर रहा हूं 1.414 minus 1 divided by 2 अब root 5 की value put कर देते हैं root 5 की value है 2.236 और 1.414 में से 1 minus कर देगे तो बचेगा 0.414 और divide by 2 है ठीक है अब आपने इसको चाहें तो cancel कर सकते है 2 से तो देखिए क्या बचेगा यह cancel कर दें आगर हम तो बचेगा 0.207 यहने अब आपने 2.236 को multiply करना है 0.207 से and I think multiplication process is very easy you can do it by yourself और जो भी multiply करने के बाद answer आएगा उसको आपने करना है up to three places of decimal वो आपका final answer बनेगा right now let's move on to the fourth part root 2 upon 2 plus root 2 लिखा इस बार डिनोमिनेटर में तो जब तो देखिए अब root 2 से आप 2 को multiply करेंगे तो को नहींगा 2 root 2 minus और root 2 को root 2 से multiply करेंगे तो 2 लिखा जाएगा डिवाइड वाए डिनोमिनेटर में a plus b a minus b का formula नहीं आसकते च्या होता है a square minus b square आप अब तक सब बच्चों को याद हो गया formula फिर भी एक बार mention कर देता हूँ इसे क्या बचेगा root 2 minus 1 divided by denominator में 2 का square है 4 minus root 2 का square से root cancel हो जाएगा 2 बचेगा तो यहाग है 2 into root 2 minus 1 divided by 4 minus 2 2 अब ये वाला 2 और ये वाला 2 cancel हो जाएगे यहाँ पर आप root 2 की value put कर सकते है 1.414 जो statement में given है minus 1 कर देंगे तो जैसी 1.414 में से आप 1 को minus करेंगे तो बचेगा 0.414 which is the final answer. देखे 13th question का 5th part करें इस बार 1 upon root 3 plus root 2 हमें इसको भी rationalize करना है और जो final answer है वो 3 decimal places तक calculate करना है तो जब rationalize करना है तो बीच में plus sign है देखिए हमने आपको बताया था जब rationalize करते हैं तो sign change हो जाए था बीच वाला plus है तो यहाँ minus हो जाएगा यहन्ने root 3 minus root 2 से multiply और root 3 minus root 2 से divide ठीक है root 3 minus root 2 रहेगा numerator में तो जो कि 1 से multiply होना same आ जाएगा denominator में यहाँ a plus b a minus b का formula लगा देंगे आप यहाँ a square minus b square अब यहाँ root 3 की value बूट कर देते देखिए 1.732 minus root 2 की value 1.414 divide पर denominator में square से root cancel हो जाएगा 3 minus यहाँ यहाँ 1.732 में से आपने 1.414 minus करना है तो कैसे बचेट देखिए क्या बचेगा मैं आपको करके दिखार हो 1.732 1.414 यहाँ से 12 minus 4 8 2 minus 1 1 and 7 minus 4 3 और 0 तो 0.318 और 3 minus 2 1 यहने 0.318 जो है वो 3 decimal places तक आपका final answer है देखिए last question है 13 exercise 1.3 का 14th question simplify गरना है exponents वाले questions है law of exponents यूज करेंगे 1 की power 3 first part में लिखाया plus 2 की power 3 3 की power 3 and whole raise to power 1 by 2 तो 1 raise to power 3 यहने 1 का cube 1 को 3 times multiply करेंगे 1 आएगा 2 का cube 2 multiply 2 multiply 2 8 3 का cube 3 को 3 times multiply करेंगे तो 27 raise to the power 1 by 2 27 plus 8 35 plus 1 36 raise to the power 1 by 2 और 36 को आप लिख सकते 6 square और हमने कहां था powers multiply यह आती है तो 202 cancel हुई 6 raise to power 1 यहने 6 answer आगा फर्स पार्ट था लेट्स मूब ओन तो देखिए पहले सेगेंड पार्ट 3 upon 5 raise to power 4 8 upon 5 raise to power minus 12 and 32 upon 5 raise to power 6 तो देखिए पहले सबसे पहले इनको powers को solve करते हैं 3 upon 5 raise to power 4 को आप लिख सकते हैं 3 raise to power 4 5 raise to power 4 यह power minus में है 12 तो अगर आप 8 upon 5 कर reciprocal कर दे 5 upon 8 तो यह power positive हो जाएगी 12 into similarly 32 raise to power 6 divided by 5 raise to power 6 तो यह बचेगे आपके बचेए आपके बचेए 3 raise to power 4 दिवाइड बाइ 5 raise to power 4 multiply और अब यह भी separate कर देंगे 5 raise to power 12 यहां 5 raise to power 6 अब सारी powers उपर ले जाते हैं इमरेटर में 3 raise to power 4 देखें यह 5 raise to power 4 यह उपर जाके माइनस 12 हो जाएगी multiply 2 raise to power 5 और 6 पावर मल्टिप्लाइ जाती है 30 और यह जो 5 raise to power 6 बचेए यह उपर जाके आगें यह minus की 6 multiply यह terms अभी लिख लेते हैं देखे 12-12 और 3 पावर मल्टिप्लाइ यह हैंगी minus 36 और 2 raise to power 30 3 raise to power 4 होता है 81 multiply 5 raise to power देखें यह plus का 12 गावर minus 4 minus 6 minus 10 12 minus 10 2 2 raise to power बेश से में पावर एड हो जाएगी minus 36 plus 30 तो यह आज हैका 81 multiply 25 into 2 raise to power minus 36 plus 30 minus 6 तो 81 multiply 25 और यह जो power minus में नीचे आखे प्लस में हो जाएगी 2 raise to power 6 इनको multiply कर देंगे आप 2025 divide by 2 raise to power 6 कितना होता है 64 तो this is the final expression after simplification देखे 14th question का 3rd part कर रहे है simplify 1 upon 27 raise to power minus 2 by 3 power minus में है तो इस हमदला अंदर वाली term का अगर हम reciprocal कर दें तो power positive हो जाएगी 2 by 3 27 को आप represent करते हैं 3 raise to power 3 और बाहर minus 1 by 4 whole power 2 अब आपको पता है कि जो powers होती है वो consecutive multiply जाती है यानि minus 1 by 2 multiply minus 1 by 4 multiply 2 लिख सकते हैं तो यह बचेगा 625 into minus minus plus हो जाएगे यह 2 यह 2 cancel हो जाएगा यानि power बचेगी सिर्फ 1 by 4 और 625 का मतलब होता है 5 raise to power 4 raise to the power 1 by 4 powers multiply जाती है तो 4 multiply 1 by 4 4 से 4 cancel हो गया 5 raise to power 1 means 5 is the right answer देखे 5th part simplify कर रहे है 9 raise to power 1 by 3 27 raise to power minus 1 by 2 divided by 3 raise to power 1 by 6 multiply 3 raise to power minus 2 by 3 तो जो 9 है सबसे पहले इसको solve कर रहे है 3 की power की form में लिखे है 3 raise to power 2 power 1 by 3 multiply 27 को भी 3 raise to power 3 multiply minus 1 by 2 divide by 3 raise to power 1 by 6 इसको भी सेन रखते है 3 raise to power minus 2 by 3 अब यह powers multiply जेंगे जो numerator में है 3 की power 2 multiply 1 by 3 2 by 3 into 3 raise to power 3 multiply करना है minus 1 by 2 के साथ तो minus 3 by 2 बन जाएगा denominator सेन रखते है 3 raise to power 1 by 6 multiply 3 raise to power minus 2 upon 3 अब देखे सभी का base जो है वो 3 है तो base सेम है उपर जो multiply में वो power set हो जाएगी 2 by 3 plus minus 3 by 2 या एक step और लिख लेते हैं अभी थोड़ा साओर इसी हो जाएगा आपके लिए 3 raise to power 2 by 3 multiply 3 raise to power minus 3 by 2 multiply जो यह base denominator में लिखा है 3 raise to power 1 by 6 अब इसको उपर लेके जाएगे यह power minus हो जाएगी और यह 3 की power minus 2 by 3 उपर जाके plus की 2 by 3 हो जाएगे 3 raise to power 2 by 3 अब यह सारे multiply में है base सेम है power add कर देते हैं देखे 2 by 3 minus 3 by 2 minus 1 by 6 plus 2 by 3 इन सब का LCM ले लेते हैं powers का 6 LCM आयागा 3 to the 6 और 2 to the 4 minus 2 3 to the 6 3 to the 9 minus 1 plus 3 to the 6 और 2 to the 4 क्या बनेगा 3 raise to power देखे 4 plus 4 8 और minus 9 minus 1 minus 10 divided by 6 यह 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 बनेगा 3 raise to power minus 2 by 6 और आप इसो cancel करतेंगे तो 3 raise to power minus 1 by 3 is the right answer now let's move on to the 6th part 6th part में देखे 64 raise to power minus 1 by 3 बाहर है bracket के और अंदर दो terms है दोनो 64 base है लेकिन बीच में minus sign है तो यह minus sign जो है हम इसको solve नहीं कर सकते है सबसे पहले हम क्या करेंगे इसलिए bracket open करते है यह जो bracket है 64 raise to power minus 1 by 3 बाहर लिखा है पहले first term से multiply होगा 64 raise to power minus 1 by 3 multiply 64 raise to power 1 by 3 बीच में minus sign as this रहेगा फिर यह दूसरी term से multiply होगा याने 64 raise to power minus 1 by 3 multiply 64 raise to power 2 by 3 अब यह simplify हो सकते है बेस सेम है पावर एड़ हो सकती है 64 raise to power minus 1 by 3 plus 1 by 3 minus 64 यहां भी बेस सेम है पावर एड़ हो सकती है minus 1 by 3 plus 2 by 3 तो यह minus 1 by 3 plus 1 by 3 देखे cancel हो जाएगे पावर 0 हो जाएगे 64 raise to power 0 minus और यह बन जाएगा 64 raise to power 2 by 3 minus 1 by 3 यह प्लस का 1 by 3 anything raise to power 0 1 होता है तो 64 की power 0 भी 1 होगा minus 64 का भी सिकते है 4 raise to power 3 और यह 1 upon 3 बाहर है तो 1 minus 4 power powers जे होती है multiply यह 3 multiply 1 by 3 3 से 3 cancel होगे तो 1 minus 4 raise to power 1 यहनि 4 और 1 minus 4 minus 3 is the type of answer सबसे पहले हम इस सबको base सेम बनाने कोशिश करते हैं जैसे 8 लिखाया है तो आप लिखे लिखे हैं 2 raise to power 3 और power 1 by 3 16 का मतलब होता है 2 raise to power 4 और 32 का मतलब होता है 2 raise to power 5 power minus 1 by 3 अब इनकी powers multiply कर देंगे दिखें 2 raise to power 3 multiply 1 by 3 2 raise to power 4 multiply 1 by 3 और divide by 2 raise to power 5 multiply minus 1 by 3 तो यह 3 से 3 प्लस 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 त्री अब उन में लगा के पावर स्कैल्सियम ने लेंगे 3 आएगा तो 3 प्लस 4 प्लस 5 यह यह ने 2 raise to power 5 प्लस 4 नाइन प्लस 3 त्वेल्व तो 12-13 cancel the right of force it 2 raise to power 4 which means 16 is our right answer तो देखा बच्चों आपनी यह थी exercise 1.3 के last two questions 13th और 14th इसी के साथ आपकी NCRT exemplar book की 9th class की mathematics की exercise 1.3 आज complete होगी है आपने सभी questions को बड़े अच्छे से practice करनी है वीडियो को पूरा देखना है और like जबूर करना है इस lockdown में आपने खूब मन लगावी पढ़ना है और अपने घर में रहना है सुरक्षित रहना है सेफ रहना है खूब मन लगावी झाल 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 झाल